नमस्कार मैं नेखिल कुमार और आप देख रहे हैं पंजाब केसरी वक्त चला है पचास बड़ी खबरों का ओल इंडिया कॉंग्रस कमेटी का बड़ा फैसला करनाटक प्रदेश कॉंग्रस कमेटी भंग करने का किया फैसला समाजवादी पार्टी नेता को नकसलियों ने धारदार हत्यार से मारा कर की हत्या कोटा से बीजेपी सैंसद ओम बिर्ला बने नए लोकसबा स्पीकर लोकसबा स्पीकर बनने के बाद बोले ओम बिरला कहा कुछ से निश्पक्ष होनी चाहिए और दिखनी भी निश्पक्ष चाहिए पेम मोदी ने जिताया ओम बिरला पर विश्वास कहा आपके लोकसबा द्रक्ष होने पर हमें गर्व लोगसबर स्पीकर को बधाई देते हुए रामदस अठावले ने सुनाई कभी था मोधी राहुल सोनिया ने जम कर लगाए ठाके असद उदीनोवैसी ने ओम बिल्ला को बधाई देते हुए कहा रेफरी बने रहें गेम का हिस्सा ना बने वन नेशन वन इलेक्शन सभी पार्टी प्रमुखों की बैठक ममता समेत कई नेताओं ने किया किनारा वन नेशन वन इलेक्शन बैठक में शामिल नहीं होगी कॉंग्रेस ममता वेनर्जी के बाद केजरिवाल का फैसला पी एम मोधी की बैठक में नहीं होगे शामिल वन नेशन वन एलेक्षन पर मायवती का हमला कहा ये राश्टि समस्याओं से ध्यान बाटने का प्रयास वे छलावा मात्र है वाहन चालक लाइसेंस पर मोधी सरकार का बड़ा फैसला नियूंतम शेक्षणिक योग्यता की अनिवारता होगी खत्म बिहार में चमकी बखायर से मरने वाले बच्चों की संक्यावी 112 सेकड़ों बच्चे अभी भी इलाज रख बिहार में बखायर से बच्चों की मौध पर ओड़ेशा तक हड़कंप लीची के नमूनों से होगी जाच हार के बात से गायब है तेजस्पी यादव कहा विश्व कप मैच देखने गए होंगे कॉंग्रेसी गटबंदन पर चलका सीएम कुमार स्वामी का दर्द कहा हर रोज दर्द से गुजर रहा हूँ कॉंग्रेस नेता ने ट्विटर पर पोस्ट की फोटो बच्चे मर रहे हैं MP गोवा में पार्टी कर रहे हैं पश्य में दिल्ली से सैंसत परवेश मर्मा का इसलामिक इमारतो परवार उप राजजपाल को लिखा पत्र दिल्ली में 6 साल की बच्ची से रेप अस्पताल की दूसरी जगह रेफर करने पर भीड का हंगामा मुखरजी नगर मामला दिल्ली हाई कोट में जनहत याचिका पराज हुई सुनवाई ममता का मीम शेर करने वाली प्रियंका शर्मा का ट्विटर पर पिये मोदी ने किया फॉलो विटर पोस्ट इलीट होने पर भढ़के दिकविजे सिंग कर सकते हैं संसदिय जाच की मा वायो दोफान से सुस्थ हुई मौनसून की चाल बारा साल में पहली बार हो सकता है लेट चीव्स जस्टिस रंजन गुगोई ने कहा पॉप्यूलिस्ट तातकोतो का उदे जूडिश्युरी के लिए चुनौती उनांचास साल के हुए राहुल गांधी पीए मोधी ने बधाई देते हुए कहा लंबी हो आपकी उस्टिस्ट सैनिको पर मार फीट का आरोप वीडियो हुआ वायरल सेना ने कहा करवा रहे हैं जांच जाकिर नायक नहीं हुए अगर पेश तो जारी होगा गयर जमानेती वारंट राजे सबद चुनाव मामला कॉंगरस की आचिका पर चुनाव आयोग को सुप्रीम कोट का नोटस दिले में बड़ती मज़्यतों पर बीजेपी सांसद ने उठाए सवाल एलजी से की पौरन कारवाई की माम निजी कंप्रियों को मिल सकती है ट्रेनों की कमाल सबसीडी छोड़ने के लिए भी चलेंगी कैमपेण हैदरबाद में बेरा लाइसेंस गाड़ी चलाने वालों पर कारवाई पुलिस ने बाइस सो नाबालिकों को पकड़ा लगन चड़ा कर लोट रहे लोगों के साथ हुआ हादसा दो मासूमों सही दस की मौके पर मौन पतनी को शराब पिलाई चागू से गोधा पत्थर से सिल कुचला फिर जंगर में फेका पुलिस मुट भेड में कार लोटेडो का गैंग गिरफतार एक साथ दबोजे गए पांच पशिमंगाल में फिर एक बर बीजेपी कायर करता की हत्या भाजपा ने कहा ये इतिहास का काला दौर येस्टी काउंसिल की बैठक कल बजट से पहले हो सकता है बड़ा एलान HDFC बैंक को लगा एक करोड़ का जुर्माना RBI ने किया फैसला अमेरिका ने भारत को चेताया कहा भारत होगावे को ना दे हमारे उत्पात पेट्रोल और डीजल के दाम स्थिर कच्छे तेल में आई तेजी शाहिद कपूर ने खोला अपना हैपिनेस का सीक्रेट कहा बच्चों से मिलती है एनरजी वनिकपूर की खिलाफ F.I.R. सेलिब्रिटी क्रकेट लीक में धोखा धड़ी कहा आरो शिर्टलेस पोटो शेयर कर सल्मान खान ने पूछे सवाल मिले मज़िदार जवाब बेगबी ने 14 मिनट का सीन किया एक कट में सीन के लिए सेट पर गुंजी तालिया नर्क में रह रही हूँ कंगना रनौत से मिला सपोर्ट रतिक रोशन की बहन ने किया खुलासा सुनाली बेंद्रे के साथ अफेयर को लेकर शोय वक्तर ने तोड़ी चुपी और मिस इंडिया के साथ मंचलों ने किया अबदर वेवार फेस्बुक पर साज़ा की आप भी थी पुल्दासपुर से सांसत सनी देओल को लग सकता है बड़ा जटका इसी जारी कर सकता है नोटिस गेंद्रे मंत्री प्रबल पटेल के बेटे को कोट में किया गया आज पेश पैंजने की पाक कप्तान सरफरास की फजीहत मोटा कहे कर चड़ाया वीडियो हुआ वा वाइरल इस अन्यास के बाद अपनी नई पारी के लिए फिर बी सी सी आए के पास पहुंचे युवराद सेंग फिलाल पचास बड़ी खबरों के लिए तना ही और अगर आप हमारी ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज पंजाबकेसरी.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पंजाबकेसरी.com को बेल ऐकन प्रेस करके सब्सक्राइब करना ना भूले मैं निखिलकुमार पंजाबकेसरी स्टूडियो से